AWANEESH TUTORIAL BRAND channel में एक बार आपका फिर से स्वागत है। देखिए, जैसा कि आप थंबनेल में देख रहे होंगे कि मुख्य सेविका भर्ती परीक्षा 2023 कट ऑफ बहुत हुई, अब ये भी जान ले, अभी नहीं तो कभी नहीं। चलिए आखिर में क्या बात है उस पर टिप्पणी करते हैं। वीडियो को अंत तक देखिएगा, क्योंकि शुरू थोड़ा सा देखकर कमेंट कर देने से कोई फ़ायदा नहीं मिलता है, क्योंकि जो भी आपको इस चैनल पर मिलेगा वो ऑथेंटिक मिलेगा, नहीं तो आप कमेंट कर सकते हैं। कोशिश यही रहती है कि जो कुछ हो आपके सामने ऑथेंटिक न्यूज़ जाए। ओके, तो वीडियो पसंद आए तो लाइक ज़रूर करेंगे, अपने प्रतियोगी साथियों को भी वीडियो को शेयर ज़रूर करें। चैनल पर नए हो तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लें, जिससे आगे की भी न्यूज़ आप तक पहुंचती रहे। चलिए देखते हैं। देखिए, एक बात तो पहले इस पर टिप्पणी कर ली जाए, क्योंकि लोग कटाप कटाप चिल्ला रहे हैं, कई जगह बहुत सारी कटाप का वो विच्छेद मिल रहा है कि मुख्य सेविका की कटाप बहुत जाएगी, बहुत जाएगी। आपको एक टैली कराते हैं। हालांकि इस टैली से पहले आपसे एक रिक्वेस्ट है कि चूंकि देखिए मैंने दो प्रक्रिया अपनाया है। एक दिन चैनल के माध्यम से मैंने आपसे ऑफिशियल आंसर की आने के बाद आपके मार्क्स के लिए आपसे वोटिंग करवाया था। हालांकि ज़्यादा बच्चे अभी तक नहीं कर पाई हैं, तो उस वीडियो को भी आप देखकर ज़रूर वोटिंग करें, क्योंकि मार्क्स और आज की जो बात है उसको भी जान लें। आज की बात है सब्जेक्ट मीन्स जो योग्यता है उसके लिए कोटिंग होना जरूरी है, क्योंकि भाई इसमें सभी ने परीक्षा दिया है। अगर 45,000 लोगों ने फॉर्म भरा था अप्रॉक्स लगभग, तो वहीं 34,000 35,000 समथिंग पेपर दिए हैं। इन पेपर देने वालों में बीएससी होम साइंस की भी छात्राएं हैं, BA home science 2 year, BA home science final year तक, बीए सोशियोलॉजी 2 ईयर या फाइनल ईयर तक, अदर, अदर में जैसे जिन्होंने चाइल्ड डेवलपमेंट कोर्स किया है वो लोग भी इसको अप्लाई किए हैं और उन्होंने भी पेपर दिया है। तो एक आंकड़ा लगा लिया जाए कि आखिर में कितने लोगों की वोटिंग क्या है। तो इसके लिए आपसे रिक्वेस्ट है कि आपको कमेंट में क्या करना है। अगर आप बीएससी होम साइंस हैं तो केवल ए जो है टाइप कर दीजिए, बस आपको कमेंट में केवल ए टाइप करना है। और अगर आप बीए होम साइंस हैं, चाहे टू ईयर चाहे फाइनल ईयर तक, तो आपको बी टाइप करना है। अगर वही सोशियोलॉजी सब्जेक्ट से हैं, मीन समाजशास्त्र, तो आपको सी टाइप करना है। और अदर इसके अलावा किसी अन्य जो भी आप योग्यता रख के पेपर दे रहे हैं तो डी टाइप करेंगे। ठीक है, ये आपसे अनुरोध है। और इसके बाद हम अंतिम पड़ाव तक पहुंच जाएंगे, क्योंकि हमारे पास, क्योंकि दोनों को मैच करके अगर कट ऑफ दी जाएगी तो बिल्कुल सटीक बैठेगी। हालांकि आपके सामने आज ये कंपेयर करने वाले हैं जिससे लोगों के अंदर घबराहट दूर हो। ठीक है, हालांकि ये कट ऑफ मैंने पहले दिया है, ये कट ऑफ जो है अभी तक के अनुमान जो मैंने रिजल्ट के जरिए मांगा था कि ऑफिशियल आंसर की आने के बाद, तो निश्चित तौर पर ये कुछ ज़्यादा ही कही जाएगी। अब आपको हम अपनी ही कट ऑफ में संदेह व्यक्त कर दे रहे हैं कि ये कट ऑफ और डाउन जाएगी। जहां हमने लिखा था प्लस वन प्लस टू की बात किया था, वहीं अब हम न कुछ तो माइनस फोर की बात कर ले, मीन्स चार चार अंक हर जगह से घटा सकते हैं। ठीक है, ये कट ऑफ निश्चित तौर पर, हालांकि हम फाइनल कट ऑफ आगे चल के बनाएंगे, अभी नहीं। पहले आपसे एक जो रिक्वेस्ट की गई है कि प्लीज़ आप अपने सब्जेक्ट को भी वोटिंग कर दीजिए कि आप किस क्वालिफिकेशन बेस पर आपने एग्ज़ाम दिया है। ठीक है, और जो आज की विशेष बात है उस पर हम टिप्पणी कर लें तो वास्तव में एक आंकड़ा आपको बता दें, मुख्य सेविका भर्ती परीक्षा जो है 2023, इसमें जो है टोटल दो हज़ार छः सौ तिरानवे कैंडिडेट के लिए मैंने पद हैं टोटल, कैंडिडेट नहीं पद हैं, जिसमें अलग श्रेणीवार ब्यौरा भी आपके सामने है। हालांकि श्रेणीवार ब्यौरा भी से कोई मतलब नहीं है, तो आगे चल के आपको निर्धारित बताएंगे जब कट ऑफ आपकी एक एक्सपेक्टेड कट ऑफ आपके सामने हम व्यक्त करेंगे। केवल ये आपके सामने इसलिए है कि इससे आपको जाने, आपका संदेह दूर हो। जो घबरा रहे हैं चैनल वाले, आप घबराए नहीं, क्योंकि बहुत कट ऑफ नहीं जाएगी। आपकी वैकेंसी ध्यान दीजिए, लगभग सत्ताईस सौ कह दीजिए, सात पद कम सत्ताईस सौ पद। और वहीं आपके सामने एक वैकेंसी और शो की गई है यूपीपीएससी स्टाफ नर्स की, यूपीपीएससी स्टाफ नर्स की, जिसके तीन हजार बारह पद थे। आपके कितने हैं? छब्बीस सौ तिरानवे, मैंने दो हजार छः सौ तिरानवे, ठीक है। उनकी पोस्ट में तीन सौ इकतालीस जो है पुरुष भी सम्मिलित थे। अगर उनको माइनस कर दिया जाए तो आपकी भी, आपकी प्योर फीमेल वैकेंसी है, उनमें मेल भी थे, तो आपकी फीमेल वैकेंसी उनकी फीमेल वैकेंसी मैच खाती है। आपकी छब्बीस तिरानवे तो उनकी छब्बीस इकहत्तर। आप में आवेदन पैंतालीस हजार केवल होते हैं, उनमें जो है आवेदन एक लाख पाँच हजार होते हैं। आप में परीक्षा चौंतीस हजार लोग देते हैं, उनमें लगभग चौरासी हजार लोग देते हैं, ठीक है। तो और चौरासी हजार में से डीबी के लिए जब उनमें बुलाया जाता है तो पंद्रह हजार समथिंग बुलाया गया था, हालांकि उसमें मेल फीमेल दोनों थे। लेकिन आपकी अगर देखी जाए तो उस बेस से अगर आपका तीन गुना केवल ले लिया जाए तो इक्यासी सौ से बयासी सौ की संख्या बुलाई जा सकती, बहुत हाईएस्ट बुलाई जाएगी। वैसे आपको बता दें, क्योंकि सब्जेक्ट वाला कंफ्यूजन है, जिस प्रकार से लेखपाल में दिव्यांग श्रेणी को लेकर कंफ्यूजन वाली व्यवस्था थी, सभी को बुला लिया गया, उसी प्रकार से आप में कहीं ऐसा ना हो कि डीबी के लिए जो है कुछ कैटेगरी में जिनमें पद कम है उनमें सभी को बुलाया जा सकता है।
ये अपनी मैं एक संभावना व्यक्त कर रहा हूं, इस वजह से आप निराश ना हो। अब देख लीजिए कि इनकी फाइनल सिलेक्शन वाली कट ऑफ क्या थी। फाइनल सिलेक्शन वाली कट ऑफ अनारक्षित देखिए 1015 पद थे और मिनिमम पर आप जाइए बयालीस दशमलव तीन तीन वाला कैंडिडेट जो है सेलेक्ट हुआ है, ध्यान दीजिएगा। वहीं अनुसूचित जाति में 36 पर, छत्तीस दशमलव दो सात पर, अनुसूचित जनजाति छत्तीस दशमलव दो पाँच पर, अन्य पिछड़ा वर्ग 40 पर, नहीं क्या कहते 42 पर, ठीक है, और ईडब्ल्यूएस भी 42 पर, बयालीस दशमलव। तो आपको बताएं कि केवल यूआर कैटेगरी में आप में भी बहुत ज़्यादा कट ऑफ अगर जाएगी तो पद चूंकि ज़्यादा हैं, अगर दोनों आरक्षण को देखे जाए क्षैतिज और ऊर्ध्वाधर, तो उस बेस पर यूआर की कट जो कट ऑफ बने है फाइनल कट ऑफ वो 58 प्लस की निश्चित तौर पर उससे नीचे नहीं आने की बहुत उम्मीद करते, लेकिन अभी कुछ कह नहीं सकते क्योंकि आगे जो मैंने विवरण मांगा है वो मिल जाए, उसके बाद हम आपको बिल्कुल कैलकुलेट करके बताएंगे, ऑथेंटिक बताएंगे, ठीक है। और अन्य में ईडब्ल्यूएस और ओबीसी ये इनकी कट ऑफ लगभग सिमिलर जाती है। ईडब्ल्यूएस और ओबीसी में एक अंक का बहुत ज़्यादा फासला रहेगा। एससी और सबसे कम अगर जाएगी कट ऑफ तो एसटी की, ठीक है। तो ये आपके सामने है, हालांकि इस पर हम चर्चा बाद में खुलकर करेंगे। जो आज की बात है इस पर आप टिप्पणी जरूर करेंगे। उसके बाद हम एक एक्सपेक्टेड कट ऑफ की एक वीडियो और आपको देंगे, उसके लिए चाहे जो आप भाई कहें, लेकिन एक वीडियो आपको और मिलेगा। इसके बाद हम डीबी कैसे कराएं उसका वीडियो आपको देंगे, ठीक है। तो और कोई सूचना मिलेगी तो आपको ज़रूर मिलेगी।
तो इतना ही कहना था। वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक ज़रूर करें और जो आज सब्जेक्ट की वोटिंग है उसको अवश्य करें और अपने प्रतियोगी मित्रों को भी इसे शेयर ज़रूर करें और चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लें। Okay, thank you.